हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्या हालचाल, व्हाट्सअप, और आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैं आप लोगों से बात करूंगा कि जो अभी एक एग्जाम होने वाली है cuet 2023 में, ये एग्जाम की हम लोगों के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, क्या ये एग्जाम हम लोगों को देनी चाहिए, ये एग्जाम क्यों हो रही है, ये एग्जाम का हम लोगों के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, इसको दें तो क्या फायदा होगा, इसको ना दें तो क्या कोई नुकसान होगा, क्या ये हमारे लिए कंपलसरी है, कौन-कौन इसे दे सकता है, कब होगी, कैसे होगी, सारी बातें मैं आज के वीडियो में करने वाला हूं। तो आराम से शांति से इस पूरे वीडियो को सुनो, क्योंकि अगले कुछ मिनट्स ये वीडियो को सुनने के बाद हो सकता है आपकी लाइफ चेंज हो जाए। तो सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ में एक छोटी सी स्टोरी डिस्कस करना चाहूंगा, एक छोटी सी बात डिस्कस करना चाहूंगा, उसके बाद आपको समझ में आएगा कि cuet की क्या इंपॉर्टेंस है। एक लड़का था जिसका नाम था मृत्युंजय पंड्या, यानी मैं। बड़ा इंटरेस्टिंग था मुझे, मतलब बड़ा इंटरेस्टेड था मैं आर्ट्स वगैरह चीजों को लेकर। फॉर एग्जाम्पल रेडियो जॉकी कैसे बनना है, मूवी मेकिंग में कैसे जाना है, या अगर कोई चीज या अगर कोई स्टोरी लिखनी है तो स्टोरी राइटिंग में कैसे जाना है। I was unaware, मुझे पता नहीं था। तो क्योंकि मेरा इलेवन ट्वेल्थ में बायोलॉजी भी था और साइमल्टेनियसली मैं भेड़ चाल चल रहा था और मैंने पीएमटी यानी नीट की तैयारी करी थी, मेरे पास में केवल 3-4 कोर्सेज मुझे पता थे, MBBS, BDS, physiotherapy, homeopathy, veterinary, Ayurveda and B pharmacy. And क्योंकि मैं ड्रॉप नहीं लेना चाहता था और मुझे खून को देख के ही मेरी फट जाती थी, तो मैंने बी फार्म ऑप्ट कर लिया। जब मैं बी फार्म ऑप्ट करने गया तब मुझे पता चला कि मेरी ही यूनिवर्सिटी में एक ऐसा कोर्स चल रहा है जिससे कि कई सारे स्टूडेंट रेडियो जॉकी बन रहे हैं, यानी आरजे बन रहे हैं एफएम पर। उसमें से कई लोग एड डिजाइनिंग यानी एडवर्टाइजिंग में चले जा रहे हैं। तो मैंने बोला यार ये तो बड़ा मस्त चीज है। तो जब मैंने उसकी एंट्रेंस एग्जाम के बारे में पता करा तो उसके अंदर एंट्रेंस एग्जाम में मेरा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का कोई रोल नहीं था एंड ऑब्वियसली मैं उसके लिए अप्लाई नहीं कर पाया। लेकिन आज ये प्रॉब्लम नहीं होगी। आज क्योंकि cuet मार्केट में आ गया है, कोई भी स्टूडेंट किसी भी डोमेन को अगर बिलोंग कर रहा है, वो चाहे तो ऐसे कोर्सेज के लिए cuet जैसी एग्जाम दे सकता है और अपने ड्रीम, आ, कोर्स को ऑप्ट कर सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप लोग अभी, आ, इन जनरल फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग अभी कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो कॉमर्स में आपको वो इकोनॉमिक्स पढ़ना है, अकाउंट्स पढ़ना है, लेकिन आपका इंटरेस्ट मैनेजमेंट की तरफ ज्यादा जा रहा है, तो आप यहां पर केवल ट्रेडिशनल कोर्सेज बीकॉम वीकॉम छोड़कर BHM hospital management, hotel management, simple BBA, MBA जैसी चीज कर सकते हो। क्या ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? तो यहां पर CUET का ये प्लस पॉइंट है कि अब यहां पर आप अपने सब्जेक्ट्स को, अपने कोर्सेज को चूज कर सकते हो। मेरे जैसे स्टूडेंट जिन्हें पता ही नहीं था कि इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में ये कोर्स भी चलता है और इसके लिए मेरे को अलग से एग्जाम देनी पड़ेगी, उस एग्जाम के लिए मुझे इंग्लिश अलग से पढ़ना पड़ेगा, सोशल स्टडी अलग से पढ़ना पड़ेगा, आर्ट्स अलग से पढ़ना पड़ेगा, लेकिन अब ये लफड़ा खत्म हो गया है। अब आप लोग अपने जो सब्जेक्ट्स पढ़ रहे हैं वो चूज करके उसकी प्रिपरेशन करके एग्जाम दे सकते हैं। तो चलो CUET के प्लस पॉइंट को समझने के बाद अब आप ये समझ गए होंगे कि जो CUET नाम की एग्जाम है ये हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। तो देखो गाइस, सबसे पहले ये हमारे पास में CUET का एक नोटिफिकेशन आया था और इस नोटिफिकेशन के अंदर हमें यह कहा गया था कि CUET exam की ऑनलाइन जो सबमिशन जो होगी रजिस्ट्रेशन वो नौ सॉरी नौ फरवरी से बारह मार्च तक रहेंगे। लेकिन अब एक नया नोटिफिकेशन आया है आज, और उस नोटिफिकेशन में हमें यह कहा गया है कि अब आप लोग जो CUET exam है इस CUET exam के फॉर्म 30 मार्च तक भर सकते हैं, रात को नौ बज के पचास मिनट के पहले पहले। आप लोगों को जो फीस भरनी है वो रात को 11:50 के पहले पहले सबमिट करनी है 30 मार्च को। अगर आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन के अंदर कुछ भी मिस्टेक हो गई है तो आप 1 अप्रैल से 3 अप्रैल के बीच में उसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं। और आप कौन से शहर में एग्जाम देने वाले हो, आपके सेंटर का अनाउंसमेंट 30 अप्रैल को हो जाएगा। अगर हम और बात करें CUET की, तो CUET की एग्जाम जो है वो डेट ऑफ एग्जामिनेशन आप मान के चलो 21 मई से 31 मई के बीच में है। इनफैक्ट इन्होंने यहां पर 1 जून से 7 जून रिजर्व डेट भी रखी है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कुछ सेंटर्स पर प्रॉब्लम आ जाती है, कोई सेंटर क्रैश हो जाता है, कहीं पर कोई प्रॉब्लम आ गई, एग्जामिनेशन नहीं हो पाई, तो उसके लिए रिजर्व डेट रखी जाती है। आप लोगों को एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप लोग अपने एडमिट कार्ड को मई के सेकेंड वीक में प्रिंट कर सकते हैं, यानी 7 मई से 14 मई के बीच में आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। अगर आप लोगों को कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो तो सब मैं आपको दिखा दूंगा इस वीडियो के अंदर, लेकिन आप चाहें तो www.nta.ac.in पर भी जा सकते हैं, या आप मेरी बात माने तो आप cuet.samarth.ac.in website पर जाओ, आपको मजा आ जाएगा। ये वेबसाइट बहुत परफेक्ट है। तो ये हो गई वेबसाइट्स की बात। इसके बाद अगर हम लोग बात करें फीस सबमिशन की, तो यहां पर देखिए फीस सबमिशन का क्या सिस्टम रहता है। अगर आप लोग केवल 3 सब्जेक्ट चूज कर रहे हैं, केवल अगर आप लोग यहां पर 3 सब्जेक्ट चूज कर रहे हैं, देखो 3 सब्जेक्ट कैसे चूज करते हैं मैं आपको बताता हूं। यहां पर चॉइस आपकी होती है। एक्चुअली जो CUET exam होता है, ये CUET exam 3 सेक्शन में होता है। सेक्शन 1, section 2 and section 3। अब यहां पर क्या होता है, आपकी जो यूनिवर्सिटीज है वो किस तरीके का कोर्स ऑफर कर रही है। जैसा मैंने आपसे कहा कि आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी डोमेन के हैं, लेकिन आप एक ऐसा कोर्स अटेंड करने जा रहे हो जो जर्नलिज्म पर है, यानी आप चाहें तो न्यूज पर टीवी एंकर बनना चाहते हैं, न्यूज रिपोर्टर बनना चाहते हैं, तो ऐसे केस में आप लोगों को कोई फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स करने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे कोर्सेज के लिए यूनिवर्सिटी कंपलसरी आपसे मांगती है एक जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट। तो यहां पर एक जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट लोगों को देना होता है जो सेक्शन 3 के अंदर आता है। उसके अलावा section 1 is your language test, यहां पर आपको अपनी लैंग्वेज चूज करनी होती है। और सेक्शन सी आपका डोमेन स्पेसिफिक हो जाता है। जैसे मान लो एक यूनिवर्सिटी है जो लैंग्वेज टेस्ट करना चाहती है, तो अब सर हम कौन सी लैंग्वेज चूज करें, तो यहां पर लैंग्वेज चूज करने के लिए दो कॉलम्स दिए हुए होते हैं, वन ए एंड वन बी। यहां पर आप लोगों को कुछ 13 लैंग्वेज दी हुई होती है और यहां पर आपको कुछ 20 लैंग्वेज दी हुई होती है। अब ऐसे बच्चे जो लैंग्वेज के अंदर जैसे बीए करना चाहते हैं इंग्लिश में, बीए करना चाहते हैं संस्कृत में, एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, संस्कृत सीखना चाहते हैं, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, वो लोग यहां पर सेक्शन ए में से लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। अगर आप चाहें कि मुझे इंग्लिश चूज करना है तो वो आपको बहुत इजीली यहां पर मिल जाएगी, हिंदी चूज करना चाहे तो आपको यहां पर मिल जाएगी। तो यहां पर वन बी में से कुछ चूज करने की जरूरत नहीं है। तो आपने सेक्शन ए में से फॉर एग्जाम्पल इंग्लिश चूज कर लिया। अब आप डोमेन पर आए, अब यहां पर आप देख रहे हो कि यार मेरे को तो फॉर एग्जाम्पल डीयू जाना है, दिल्ली यूनिवर्सिटी, और वहां से बीएससी करना है केमिस्ट्री के अंदर। तो आपको यहां पर चेक करना पड़ेगा कि डीयू का जो एग्जामिनेशन होने वाला है उसमें डोमेन के अंदर कौन-कौन से सब्जेक्ट चूज करना जरूरी है। अगर वो बोलता है कि आपको क्योंकि केमिस्ट्री में करना है तो आप यहां पर केवल केमिस्ट्री चूज करो, तो यहां पर बच्चे क्या करेंगे, डोमेन में केवल केमिस्ट्री चूज करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। और तीसरा वो यहां पर जनरल एप्टीट्यूड चूज कर लेंगे। तो हो गए आपके तीन सब्जेक्ट, एक हो गया आपका इंग्लिश, एक हो गया आपका केमिस्ट्री, एक हो गया आपका जनरल एप्टीट्यूड। कुछ बच्चे बोलते हैं नहीं यार मेरे को तो क्या है कि जनरल बीएससी करना है, तो जनरल बीएससी करने के लिए फिजिक्स भी आएगा, केमिस्ट्री भी आएगा, बायोलॉजी भी आएगा। तो मेरी अगर आप बात मानो तो देखो, अगर आप जिस भी डोमेन के हो, जैसे मान लो आप मैथ्स डोमेन के हो, तो आप लोगों को इस डोमेन वाले सेक्शन के अंदर physics, chemistry and maths choose करना ही चाहिए। देखो आप अपने ऑप्शंस बंद मत करो। यहां पर बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, क्योंकि आपको एक ऑप्शन दे दिया गया है कि आप यहां पर इन तीन में से भी कोई एक या दो सब्जेक्ट चूज कर सकते हो, तो बच्चे ये गलती करते हैं। बेटा आप गलती क्यों कर रहे हो? देखो आप क्योंकि CUET दे रहे हो, आपके पास में बहुत बड़ी लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटी है, देश भर के सारे सेंट्रल टॉप के यूनिवर्सिटीज जहां से सिंपल सा बीएससी करने के बाद भी 15 लाख की जॉब लगती है। तो आप क्यों एक या दो सब्जेक्ट चूज कर रहे हो, आप जितने चूज कर सकते हो उतने चूज करो। या अगर आप कॉमर्स के हो तो आप यहां पर अपना अकाउंट्स ले लो, बुक कीपिंग ले लो, बिजनेस स्टडी ले लो, इकोनॉमिक्स ले लो, जो भी आपके डोमेन होते हैं वो आप यहां से मल्टीपल चूज कर सकते हो। तो जैसा मैंने आपसे कहा कि अगर आपकी इच्छा है कि आप केवल 3 सब्जेक्ट चूज कर रहे हो तो जनरल कैंडिडेट वाले बच्चों को 750 रुपए, ओबीसी और अदर को 700 रुपए, SC ST physically back I mean कोई चैलेंज्ड है या कोई थर्ड जेंडर तो केवल 450 और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को 3750 रुपए लगेंगे। लेकिन मेरे हिसाब से 3 सब्जेक्ट कोई चूज नहीं करे, 10 सब्जेक्ट कोई चूज नहीं करे। भाई 10 सब्जेक्ट देंगे तो हमारे सर के बाल झड़ जाएंगे, इतना भी हमको वाइड नहीं जाना है। हमारे लिए अप टू 7 सब्जेक्ट वाला स्लॉट है। यानी हम क्या करेंगे, हम एक इंग्लिश चूज करेंगे या हम हिंदी चूज करेंगे, या अगर आप जैसे आसाम के स्टूडेंट और आपको असमीज बहुत अच्छे से आती तो आप वो चूज कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन आप अपना डोमेन, अगर आप बायोलॉजी को तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ऑप्ट करो, मैथ्स के हो तो पीसीएम ऑप्ट करो, अगर आप मैथ्स प्लस बायो वाले हो तो आप चारों सब्जेक्ट ले लो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायो, ज्यादा वाइडर ऑप्शन होगा। तो आप अप टू 7 सब्जेक्ट वाले डोमेन पे जाओ। जनरल स्टूडेंट्स 1500 रुपए, other OBCs and fourteen hundred, S C S T P W B D third gender 1300 और इंटरनेशनल स्टूडेंट 7500 का फॉर्म भरेंगे। तो ये वाला स्लॉट आपको यहां पर फॉर्म फिलिंग करते समय आपको अप टू 7 सब्जेक्ट चूज करने हैं। अगर हम आगे बढ़े और यहां पर हम लोग बात करें इसके पूरे पैटर्न की, तो देखो गाइस यहां पर आपको ये बात ध्यान रखनी कि जो आपका एग्जाम होने वाला है ये कंप्यूटर बेस्ड होगा। यानी यहां पर आप लोगों को कंप्यूटर के ऊपर बैठकर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चूज करने और करेक्ट आंसर लगाना है। यहाँ पर हैंडराइटिंग वाला सिस्टम भी खत्म हो गया कि भैया मैं तो हैंडराइटिंग गंदी है तो मैं कैसे चूज करूंगा। टेस्ट पैटर्न कैसा होगा, एमसीक्यूज क्वेश्चन होंगे। अब यहां पर आप बात समझिए, देखो यहां पर और कितना ज्यादा इन्होंने इस पूरी चीज को सेंट्रलाइज करने की कोशिश करी है कि एक नॉर्थ ईस्ट का बच्चा जो कि आज सिक्किम में बैठा है या आज यहां पर फॉर एग्जाम्पल आसाम में बैठा है, तो वहां पर उस स्टूडेंट को अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो उसके लिए कितना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक होता होगा। सोचो कि उसको वहां पर केवल इंग्लिश और हिंदी ही अवेलेबिलिटी रहती थी टेस्ट की पहले, लेकिन अब CUET ने उसको हटाते हुए क्या करा है, एग्जाम का मीडियम 13 लैंग्वेजेस में कर दिया है। यानी एक असमीज बच्चा चाहे तो वो अपनी असमीज भाषा में टेस्ट पेपर दे सकता है, उसके जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो उसकी लैंग्वेज में आएंगे। एक वेस्ट बंगाल का बच्चा चाहे तो वो बंगाली में एग्जाम दे सकता है, कोई गुजराती है तो वो गुजराती में दे सकता है, हिंदी मीडियम वाला हिंदी में दे सकता है, ऐसे करके उर्दू बोलने वाला बच्चा उर्दू में भी दे सकता है। तो यहां पर टोटल 13 लैंग्वेजेस अवेलेबल है। अब यहां पर आपका जो सेक्शन ए होता है, जैसा मैंने आपसे कहा था कि आपका जो एग्जामिनेशन होगा वो तीन सेक्शन में होगा, तो जो सेक्शन नंबर वन था, सेक्शन नंबर वन कौन सा था? हमारी लैंग्वेज वाला। जो सेक्शन नंबर वन था लैंग्वेज वाला, इसमें एक्चुअली आपसे पूछा क्या जाएगा, एक्चुअली इसका क्वेश्चन पेपर कैसा बनेगा। तो बेसिकली यहां पर ये चेक करेंगे कि आपने जो भी लैंग्वेज चूज करी है, इंग्लिश चूज करी है, संस्कृत चूज करी है, एसएमईज चूज करी है, मलयालम चूज करी है, हिंदी चूज करी है, तो आपको उस लैंग्वेज को रीड करते आता है या नहीं। जब आप उस क्वेश्चन को रीड करते हैं तो आप उसको कितना कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से रीड करते हैं। आपको जो पैसेजेस दिए गए हैं वो पैसेजेस अगर फैक्चुअल है, किसी फैक्ट पर है, किसी लिटरेचर पर है या कोई नरेशन है, तो आप उसको कितना समझ पा रहे हैं, आपकी वो लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग कितनी अच्छी है, आपका लिटरेचर का एप्टीट्यूड कितना अच्छा है और आपकी वोकैबुलरी कितनी अच्छी है। तो उस पर्टिकुलर लैंग्वेज पर इस तरीके के सवाल आएंगे। अगर आप कोई डोमेन चूज करते हैं, जो हमारा सेक्शन टू है, हमारा सेकेंड सेक्शन डोमेन, तो ये डोमेन जैसा मैंने आपसे कहा आपका क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस पर वो बेस्ड होता है। यानी अगर कोई स्टूडेंट केमिस्ट्री चूज कर रहा है तो क्लास ट्वेल्थ के केमिस्ट्री के जो भी चैप्टर्स हैं वो यहां पर आपको पूछे जाएंगे, कोई हायर लेवल का सवाल नहीं आएगा। तो अप टू क्लास ट्वेल्थ का डोमेन, अगर आप इकोनॉमिक्स है तो आपको ट्वेल्थ का इकोनॉमिक्स यहां पर पूछा जाएगा। और जो आपका सेक्शन थ्री होता है, जो आपका जनरल टेस्ट होता है, जनरल टेस्ट में आपसे क्या पूछा जाता है, आपका जनरल नॉलेज कैसा है। जैसा मैंने आपसे कहा कि एक दिल्ली यूनिवर्सिटी से फॉर एग्जांपल कोई बच्चा कोर्स करना चाहता है तो दिल्ली यूनिवर्सिटी को यह बात से कोई लेना देना नहीं होता कई सारे कोर्सेज में कि भाई तुम्हारा मैथ्स कैसा है, तुम्हारा फिजिक्स कैसा है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। वो ये जानना चाहता है दिल्ली यूनिवर्सिटी कि मेरे यूनिवर्सिटी में अगर कोई बच्चा आ रहा है तो उसका जनरल नॉलेज कैसा है, भाई वो कितना ज्यादा करंट अफेयर्स के बारे में जानकारी रखता है, क्योंकि वो ऐसे छोटे मोटे कोर्स नहीं कराता है। तो ऐसे स्टूडेंट्स वो चाहता है, उसका मेंटल एबिलिटी कैसी है, उसकी न्यूमेरिकल एबिलिटी कैसी है, वो क्वांटिटेटिव है या नहीं। तो इस तरीके के जनरल टेस्ट के उसके ऊपर सवाल आएंगे। अब आप बोलोगे कि सर यहां पर हमें मालूम कैसे पड़ेगा कि हमें क्या-क्या पढ़ना है, तो भाई बेसिक मैथमेटिक्स पूछी जाएगी, arithmetic progression, algebra, geometry, mensuration, statistics, logical and analytic reasoning, ये सब चीजें जो आपकी एट नाइन टेंथ के मैथ्स की होती है ना, उस तरीके का यहां पर पूछा जाएगा। समझ में आ गई बात आप लोगों को? अच्छा, उसके अलावा अगर हम लोग यहां पर और थोड़ी सी बात करें नीचे चलते हुए, कहां चले गए हम, हम कहां चले गए, हम्म, एग्जामिनेशन के पैटर्न की, तो यहां पर अगर आप बात ध्यान से देखें तो एग्जामिनेशन का पैटर्न कैसा होगा। जो आपका सेक्शन ए है, सेक्शन वन है उसमें मैंने आपसे कहा था दो पार्ट होंगे। अगर आप सेक्शन वन ए में देखें तो आपको यहां पर तेरह लैंग्वेजेस मिलेगी। अब आपको यह चूज करना है कि आपको जो लैंग्वेज चाहिए क्या वो सेक्शन वन ए की दी हुई तेरह लैंग्वेजेस में है या नहीं। अगर नहीं तो फिर आप सेक्शन वन बी की लैंग्वेजेस को देखेंगे जिसके अंदर और बीस लैंग्वेजेस दी गई है। तो सेक्शन वन या सेक्शन टू में से आप जो भी लैंग्वेज चूज कर रहे हैं आप उसको यहां पर ऑप्ट कर लीजिए। अच्छा, कई सारे बच्चे क्या करते हैं कि उनको संस्कृत पढ़ना होती है और उनको हिंदी भी पढ़ना होती है, तो वो सेक्शन वन ए में से हिंदी ले लें और सेक्शन वन बी में से वो संस्कृत ले लें, तो यहां पर उनकी दो लैंग्वेज हो गई। जैसा मैंने कहा था आपको मल्टीपल लैंग्वेज चूज करने का, मल्टीपल सब्जेक्ट चूज करने का ऑप्शन अवेलेबल है। लेकिन जैसा मैं एक जनरल स्टूडेंट की बात करूं तो आप वन ए और वन बी में से कोई एक लैंग्वेज ही चूज करो, ज्यादा लैंग्वेज के चक्कर में मत पड़ो। तो फॉर एग्जाम्पल आपने वन ए में से लेट से इंग्लिश चूज कर लिया, तो अब क्या होगा, तो अब आपको यहां पर सेक्शन वन में टोटल पचास सवाल पूछे जाएंगे और इन पचास सवाल में से आपको केवल चालीस, कोई से भी चालीस अटेम्प्ट करना है। फिर हम सेक्शन टू पर आ जाते हैं। सेक्शन टू हमारा डोमेन स्पेसिफिक है। अब यहां पर आप देखो आपको यहां पर सत्ताईस डोमेन्स दे रखे हैं। इंग्लिश है, सॉरी अकाउंटेंसी है, बिजनेस स्टडी है, इकोनॉमिक्स है, अपना फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, बायोलॉजी है, ऐसे बहुत सारे आपको डोमेन्स मिल जाएंगे। और यहां पर आप लोग कितने डोमेन सिलेक्ट कर रहे हो, दो, तीन, चार, पांच, दस, उस हिसाब से या तो आपको चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें से थर्टी फाइव अटेम्प्ट करना है, या आपको फिफ्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, फोर्टी फाइव अटेम्प्ट करना है। और आपका सेक्शन सी ये आप दे रहे हो, वैसे मेरे हिसाब से तो आपको ये देना चाहिए, अगर नहीं दे रहे हो तो कोई बात नहीं, बात खत्म, ऊपर के दो में आपका काम खत्म। लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा बहुत सारी यूनिवर्सिटीज जनरल टेस्ट के मार्क्स को गिनती है, जैसे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो गई, डीयू हो गई, फिर आपकी वेल्लोर इंस्टीट्यूट है, तो बहुत सारे टॉप क्वालिटी के जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो जनरल टेस्ट को बहुत प्रेफरेंस देते हैं। तो अगर कोई ऐसा अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है आपका, आपकी ऐसी कोई यूनिवर्सिटी है जहां पर जनरल टेस्ट यूज हो रहा है, तो आपको ये देना पड़ेगा। तो इसमें आपको साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको उसमें से कोई भी पचास करने हैं, ठीक है। इसके बाद यहां पर आप लोग को पूरी की पूरी लैंग्वेज की लिस्ट, डोमेन की लिस्ट, जनरल टेस्ट की लिस्ट आपको C U E T dot Samarth dot A C dot in पर मिल जाएगी। ये थोड़ी देर में मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं, डोंट वरी। यहां पर आप लोगों को ये जो एग्जाम होगी ये ट्वेंटी फर्स्ट मई से थर्टी फर्स्ट मई के बीच में होगी। यहां पर आपको एक दिन में तीन स्लॉट में से आपको कोई सा भी एक स्लॉट दिया जाएगा, ठीक है।
उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा वो ये है कि for every right answer, for every right और एवरी करेक्ट आंसर आपको यहां पर प्लस फाइव मार्क्स मिलेंगे, और अगर आप रॉन्ग करते हैं तो आपको माइनस वन मार्क मिलेगा, और अगर आप यहां पर किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करते तो उसके लिए आपको जीरो मार्क्स मिलेगा। ठीक है। अच्छा, उसके बाद मैंने आप लोगों के लिए यहां पर एक लिस्ट ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज निकाल के रखी है, जैसे कि आपको एक अंदाजा मिले कि यार अगर मेरे को फॉर एग्जांपल बीएससी करना है तो बीएससी में कौन से ऐसे कॉलेज से कहूं जहां से मेरी लाइफ सेट हो जाए। तो जैसे कि यहां पर central university Aligarh Muslim university है, आसाम यूनिवर्सिटी है, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बीएचयू है, central university of Andhra, south Bihar, Gujarat, Haryana, Himachal, Jammu, Jharkhand, Karnataka, Kashmir, Kerala, Orissa, Punjab, Rajasthan, Tamil Nadu, ये सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है। उसके अलावा आपने बहुत एक अच्छी जैसे अपना Indira Gandhi national tribal university, Jawaharlal Nehru university, Mahatma Gandhi अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय, ऐसी बहुत सारी टॉप क्लास यूनिवर्सिटीज की आपको यहां पर लिस्ट मिल जाएगी। उसके अलावा जैसा मैंने आपसे कहा था कि आपको कौन-कौन सी लैंग्वेजेस चाहिए, तो वो देखो लैंग्वेज की लिस्ट हो गई। सेक्शन वन ए की जो तेरह लैंग्वेज है, इंग्लिश, हिंदी, असमीज, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, जो देश में हमारे कॉमनली बोली जाती है। लेकिन वन बी के अंदर और स्पेसिफिक लैंग्वेज आ जाती है, जैसे मान लो कोई फ्रेंच में कुछ करना चाहता हो, कोई मान लो कोई चाहे कि भाई मेरे को तो कश्मीरी में कुछ कोर्स करना है, कोई बोले कि भाई मेरे को तो मामा मिया स्पेनिश में कोई कोर्स करना है, कोई बोलता है कि भाई मेरे को एस्ट्रोलॉजी पढ़नी है तो मुझे संस्कृत चाहिए, तो वो आपको यहां से मिल जाएगी। उसके अलावा आपके जो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं, डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट आप देखो जैसे सोशियोलॉजी है, साइकोलॉजी है, political science, physics, legal studies, ये सारे आपको यहां से मिल जाएंगे। अब यहां पर अगर हम बात करें कि कौन-कौन से कोर्सेज आपको इस CUET को देने से मिल जाएंगे, तो देखिए देश की कोई भी टॉप क्लास यूनिवर्सिटी से आप बीए कर सकते हैं, आप बीबीए कर सकते हैं। अब यहां पर आप देखो, जैसे मैंने आपसे कहा था कि मान लो कोई स्टूडेंट के एकदम मन में जग जाए कि मुझे तो आईएएस ऑफिसर बनना है। अब आईएएस ऑफिसर बनने के लिए वो बंदा अगर सोचे कि यार मेरे को टेक्निकल कोर्स जैसे बीटेक में घुस जाऊं या इंजीनियरिंग में घुस जाऊं, तो वहां पर इंजीनियरिंग की पढ़ाई के साथ आप लोग आईएएस की तैयारी नहीं कर सकते, तो आप यहां पर कंपेरेटिवली ईजियर कोर्स की तरफ जाओगे, तो ईजियर कोर्स हो गया बीए। अब आप बीए कोई ठरकी या कोई सिंपल कॉलेज से कर लोगे तो मजा नहीं आएगा, क्योंकि फिर क्या होगा, आपको आगे लाइफ में इसके स्कोप कम मिलेंगे। तो आप सोचोगे कि यार मैं देश की जो टॉप 110 यूनिवर्सिटीज है वहां से बीए करूं, तो आप बीए यहां पर कर सकते हो, भले ही आप साइंस के स्टूडेंट हो तो भी। तो बीए हो गया, बीबीए हो गया, BSc, BCA, B pharm, BPT, इंटीग्रेटेड बीटेक, इसके अंदर कई ऐसी यूनिवर्सिटी जैसे मध्य प्रदेश की देवी अहिल्या विश्वविद्यालय क्या करता है, वो यहाँ पर CUET के थ्रू बीटेक प्लस एमटेक के लिए साढ़े पांच साल का एक कोर्स ऑफर करता है। तो यहाँ पर अगर स्टूडेंट ये कोर्स में क्लियर कर लेता है एग्जाम तो उसको बीटेक की डिग्री भी मिलेगी और एमटेक की डिग्री मिलेगी केवल साढ़े पांच साल में, और वो पोस्ट ग्रेजुएट होकर सीधा बाहर निकलता है विद अ जॉब। तो ये एक बहुत अच्छा है। B voc, B tech, BSc plus BEd, यानी आप बीएससी करो बीएड करो, आप सीधे टीचरशिप में जा सकते हो। एलएलबी, बीएलएलबी, बीएचएम यानी होटल मैनेजमेंट, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, उसके अलावा आपके बहुत सारे बीकॉम के यहाँ पर कोर्सेज होते हैं, है ना, यानी कॉमर्स, हर चीज के आपको यहाँ पर कोर्सेज मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आपको इतनी सारी इंफॉर्मेशन देने के बाद मैं आपको थोड़ा सा और कुछ चीज दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर देखिए मैंने खोल रखी है हमारी डिपार्ट ये C U E T dot Samarth dot A C dot in की वेबसाइट। अब जब आप इस वेबसाइट पर जाओगे, देखो जब आप इस वेबसाइट के होम पेज पर पहुंचोगे तो यहां पर आपको सिलेबस दिखाई देगा, यहां पर आपको यूनिवर्सिटीज दिखाई देगी, यहां पर आपको कोर्सेज दिखाई देंगे। तो जब आपने फॉर एग्जांपल ये कोर्सेज पे क्लिक किया तो एक ऐसा पेज आपके सामने खुल जाएगा। अब आपको फॉर एग्जांपल सोचना है कि यार मैं बायोलॉजी का स्टूडेंट हूं और मेरे को ना बीएचएमएस नहीं करना, मेरे को तो बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी करना है, तो क्या मैं CUET देने के बाद बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी कर सकता हूं? तो कौन कौन से कोर्सेज है जो यहां पर ऑफर होते हैं, तो यहां पर मैं बीपीटी लिख देता हूं। जैसे ही मैं बीपीटी लिखता हूं, आप देखो मेरे को एक यूनिवर्सिटी की लिस्ट मिल जाएगी। अब यहां पर यूनिवर्सिटी की लिस्ट क्या है, एपेक्स यूनिवर्सिटी बीपीटी की डिग्री कराती है, domain general optional language mapped to the programme general test, यानी एपेक्स यूनिवर्सिटी बीपीटी कराने के लिए जनरल टेस्ट ले रही है। एलिजिबिलिटी क्या है, उसको 11 प्लस 12 में इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ में केवल 45% मार्क्स चाहिए। हो गया भैया प्रॉब्लम सॉर्ट। अच्छा यहां नहीं जाना सर, मेरे को तो GD Goenka university, very good university, मेरे को यहां से बीपीटी करना है, बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी करना है। तो यहां पर आप लोगों को इंग्लिश के साथ साथ डोमेन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो चाहिए। और यहां पर क्या होगा, candidate who have completed 11 plus 12 with PCB from CBSE और any other examination recognised by GDDU। तो इस तरीके से आपको यहां पर पता चल जाएगा। अब अगर मान लो कोई स्टूडेंट है जो बोल रहा है कि यार मैं तो कॉमर्स का हूं, तो मेरे को मान लो बीकॉम करना है, तो ये देखो बीकॉम के लिए आ गया आईटीएम यूनिवर्सिटी ग्वालियर, ये बीकॉम करा रहा है। इसके लिए आपको इंग्लिश चूज करना है और जनरल टेस्ट चूज करना है। इसके लिए आपको कोई इकोनॉमिक्स, कोई अकाउंटेंसी, कोई कुछ भी नहीं चूज करना है, ये दो चूज करा, काम खत्म हो गया। तो अब आप लोगों को क्या करना है, samarth dot A C dot in पर जाना है और आपको अपने कोर्सेज जो आपके मन में है कि यार मेरे को ये कोर्स करना है, वो कोर्स लिखो और उसकी यहां से आप रिसर्च करो। अब जैसे सिलेबस, तो ये देखो जब आप इस वेबसाइट पर जाएंगे, सिलेबस पे क्लिक करेंगे तो आपको सिलेबस मिल जाएगा। अकाउंटेंसी का सिलेबस आ गया, एग्रीकल्चर का सिलेबस आ गया, अब यहां से बायोलॉजी का सिलेबस आ गया, केमिस्ट्री का सिलेबस आ गया। आप यहां से आराम से डाउनलोड कर सकते हो। अब आपको मन में ये प्रॉब्लम आ रही कि यार वो कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज है, या मैं मध्य प्रदेश में रहता हूं तो मेरी देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इसके अंदर आ रहा है या नहीं, यार मैं तो मध्य प्रदेश में हूं लेकिन मेरे को जाना है आसाम की यूनिवर्सिटी में, तो क्या मैं आपको कोई महाराष्ट्र की या कोई आसाम की यूनिवर्सिटी जो आपके मन में हो, तो आप यहां से उसको या तो क्विक सर्च भी कर सकते हो। और यहां पे देखो university type, central university, state university, deemed university, private, सब प्रकार की यूनिवर्सिटी की लिस्ट यहां पर है। आप वो लिस्ट पर क्लिक करके आप यहां पर चेक कर सकते हो कि उसका क्राइटेरिया क्या है। तो गाइस जैसा मैंने आप लोगों से कहा कि आप लोग जो अभी ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, आप लोग मेरी बात माने और कंपलसरीली, बिल्कुल जिसको बोलना चाहिए कंपलसरीली CUET का फॉर्म भरे। केवल पंद्रह सौ रुपए आपको यहां पर भरने पड़ेंगे। जनरल बात कर रहा हूं, आप सेक्शन ए के अंदर इंग्लिश डाल दीजिए या हिंदी डाल दीजिए, सेक्शन बी के अंदर अपना physics chemistry maths, physics chemistry bio या जो भी है अपना वो डाल लीजिए और जनरल टेस्ट दीजिए। इससे ये होगा कि आप लोग जैसे कि केवल जेई और नीट की भेड़ चाल में चल रहे हो, उसके अलावा आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे जो बहुत मजेदार होंगे। तो I hope आपको CUET के आपके सारे सवाल मैंने क्लियर कर दिए होंगे। अगर आप लोगों ने मेरा टेलीग्राम चैनल फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको फॉलो कर लो। मैं आप लोगों को इसका complete detail PDF Telegram group पर फॉरवर्ड कर रहा हूं along with the video link, ताकि आप वीडियो देखने के बाद वो भी देखें और आपके जो CUET से संबंधित जितने भी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है उसका भी एक पीडीएफ मैंने डाउनलोड करके रखा है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो ये वीडियो सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, क्योंकि उनके करियर का सवाल है। अब ट्वेल्थ बोर्ड हो गई है, अब आप सब दोस्त चाहते होंगे कि अपना अच्छा करियर बने, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो, फैला दो, क्योंकि CUET का कंप्लीट डिटेल डिस्क्रिप्शन इतना अच्छा कहीं नहीं मिलेगा किसी को भी। तो मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care, see you.